दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल के साथ बीते दिनों छेड़छाड़ का मामला सामने आया था, जिसमें एक शख्स ने उन्हें कार से घसीटा था, जिसके बाद बीजेपी की ओर से आरोप लगाया गया है कि ये एक फर्जी स्टिंग है, जिसके बाद स्वाति मालीवाल ने बीजेपी पर पलटवार करते हुए शनिवार को कहा कि वो तब तक लड़ेंगी जब तक वो जिंदा है। गौरतलब है कि कई बीजेपी नेताओं ने शुक्रवार को मालीवाल के छेड़छाड़ के दावों पर सवाल उठाए थे। साथ ही आरोप लगाया कि जिस व्यक्ति पर उसने अपराध का आरोप लगाया है वो आप सदस्य है और उसका नाटक एक साजिश का हिस्सा था, जिसका अब पर्दाफाश हो गया है। स्वाति मालीवाल ने ट्विटर पर एक पोस्ट में लिखा है कि जिन्हें लगता है मेरे बारे में झूठी गंदी बातें कर मुझे डरा देंगे, उनको बता दूं मैंने सर पे कफन बांधकर इस छोटी सी जिंदगी में बहुत बड़े काम किए हैं। मुझ पे कई अटैक हुए पर मैं रुकी नहीं। हर अत्याचार से मेरे अंदर की आग और बढ़ी, मेरी आवाज कोई नहीं दबा सकता। जब तक जिंदा हूं लड़ती रहूंगी। वहीं दिल्ली बीजेपी के कार्यकारी अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कहा था कि दिल्ली के लोगों के सामने एक बार फिर आपका धोखेबाज चेहरा सामने आ गया है और वो ये देखकर हैरान है कि स्वाति के साथ छेड़छाड़ के आरोपी हरीश चंद्र सूर्यवंशी असल में संगम विहार में आप कार्यकर्ता है।